Guiya film के हीरो का नाम अमलेश नागेश और हीरोइन का नाम Hema Shukla है। Hema Shukla कहां रहती है, क्या करती है, इनके बॉयफ्रेंड है कि नहीं, आपके सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में मिल जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल अमर कथा पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म के डायरेक्टर मोहित कुमार साहू जी है। इस फिल्म के ट्रेलर रिलीज होने के बाद पता चला है कि इस फिल्म में हमारे comedy king Nitesh comedian R master भी है, जो फिल्म में और रोमांच पैदा कर रहे हैं। यह फिल्म 8 दिसंबर 2023 को नजदीकी सिनेमा घरों में लगने वाली है। छत्तीसगढ़ के सुप्रसिद्ध एवं जाने माने यूट्यूबर एवं actor Amlesh Nagesh Guiya CG movie के मुख्य किरदार हैं। इस फिल्म में एक और famous comedy actor Nitesh comedian भी रोल अदा कर रहे हैं, जो काफी रोमांचक एवं कॉमेडी से भरपूर होने वाला है। अमलेश नागेश की पिछला सुपरहिट फिल्म ले शुरू होगे मया के कहानी छत्तीसगढ़ी सिनेमा जगत में रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर चुका है। cg movie 100 दिन चलना बहुत मायने रखता है, जो कि अमलेश नागेश के लिए शुरू होगे मया के कहानी मूवी 100 दिन से भी पार कर चुकी है। अभी भी सिनेमाघर में इसकी डिमांड चल रही है। फिर अब अमलेश नागेश की एक और तबाही छत्तीसगढ़ी Guiya मूवी रिलीज होने जा रही है। छत्तीसगढ़ के कॉमेडी स्टार अमलेश नागेश हाल ही में एक नए फिल्म Guiya में नजर आने वाले हैं। साथ ही उनके YouTube channel में इस फिल्म के बारे में जिक्र किया गया है। अमलेश नागेश छत्तीसगढ़ की फिल्म बेनाम बादशाह और ले शुरू होगे माए के कहानी में अपना किरदार निभाने के बाद अब छत्तीसगढ़ी के अपकमिंग नई मूवी Guiya में नजर आने वाले हैं। क्या जो कि लोगों के अनुसार ये मूवी एक ब्लॉकबस्टर मूवी होने वाला है। इस वीडियो में अमलेश नागेश की इस फिल्म में क्या क्या रोल है, कहां कहां शूटिंग किया गया है, साथ ही इस मूवी का बजट क्या है, इस मूवी का रिलीज डेट कब है, इस तरह के सभी बातों का जिक्र किया जाएगा। Guiya छत्तीसगढ़ी मूवी का ट्रेलर देखने के बाद यह पता चलता है कि यह मूवी जोरदार एक्शन से भरा हुआ है। साथ ही कई सीन में आपको कमेटी करते नजर भी आएंगे। इस मूवी में छत्तीसगढ़ के एक और कॉमेडियन स्टार नितेश साथी आर मास्टर भी दिखाई देंगे। हम आपको बता दें कि Guiya फिल्म का जो ट्रेलर है वह आप YouTube channel में देख सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। साथ ही इस मूवी में आपको एक्शन के साथ आपको दो कॉमेडी स्टार की जोरदार कॉमेडी भी देखने को मिलेगा। यह मूवी लव से रोमांटिक सीन है। छत्तीसगढ़ी फिल्म Guiya की फिल्म डायरेक्टर मोहित कुमार साहू का कहना है कि अमलेश नागेश के साथ काम करके बहुत अच्छा लगा है। साथ ही उनकी डायरेक्शन में छत्तीसगढ़ के लोगों को और भी फिल्म मिला है, जैसे कि मोहित साहू के निर्देशन में अनुज शर्मा की फिल्म मार डारे मया माम।
को भी डायरेक्ट किए थे, जो कि उन दिनों में एक सुपरहिट फिल्म साबित हुआ था। साथ ही मोहित साहू ने कहा है कि आप इस फिल्म को ज्यादा से ज्यादा प्यार दें। cg movie Guiya का रिलीज डेट मीडिया के हवाले से पता चला है कि यह 8 दिसंबर 2023 को नजदीकी सिनेमाघर में देखने को मिल जाएगा। अमलेश नागेश की तीसरी मूवी होने के कारण यह हाउसफुल रहेगा, इसलिए आप रिलीज होने से पहले ही अपना टिकट कंफर्म कर लें ताकि आपको यह मूवी जल्द ही देखने को मिल जाएगा। Guiya फिल्म के राइटर कौन है? वैसे हम आपको बता दें कि अमलेश नागेश एक कॉमेडियन होने के साथ साथ एक फिल्म राइटर भी है, जिन्होंने Guiya मूवीज छत्तीसगढ़ी फिल्म को खुद लिखे हैं। अपने खुद लिखे हुए स्क्रिप्ट को लोगों के साथ साझा किया ताकि इस फिल्म के बारे में और सुझाव मिल सके। अपने YouTube channel के लिए भी खुद स्क्रिप्ट लिखते हैं, साथ ही अपने YouTube में एक कई प्रकार के रोल निभाते हैं। एन माही फिल्म के बैनर तले इस फिल्म को फिल्माया गया है। Guiya छत्तीसगढ़ी मूवी दिसंबर 2023 को छत्तीसगढ़ के सिनेमाघरों में रिलीज किया जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमें बताएं कि आपको Guiya मूवी देखनी है कि नहीं देखनी है।
दुनिया गंवारा नहीं है मोला, तोरले दुरिहा रहने
के तै पर्दा हटा ले जाऊं चांद के पार।
आज ना तो कदम।
सुन मैं आरू, मोह रहतीस तो बांध के रखते हो तोला, प्यार रहीस तेकरे सेती तो बंद क्यों तोड़ सी।